नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। Navratri में सब लोग माँ दुर्गा की पूजा करते हैं। कुछ लोग सिद्धि के लिए पूजा करते हैं, कुछ लोग मनोकामना पूर्ति के लिए पूजा करते हैं, तो कुछ लोग धन प्राप्ति के लिए पूजा करते हैं। आपकी मनोकामना पूर्ण होगी या नहीं होगी, किस संकेत से पता चलता है? कुछ ऐसे संकेत होते हैं जिनसे ये पता चलता है कि आपकी जो मनोकामना है, जो आपने मनोकामना की है Navratri के दौरान, वो पूर्ण होगी या नहीं होगी। आपकी जो भी इच्छा थी वो इच्छा पूर्ण होने वाली है या नहीं होने वाली है। ये संकेत अगर आपको Navratri के दौरान भी दिखे या Navratri के बाद भी अगर आपको ये संकेत मिलता है या दिख जाता है, तो समझिए आपकी जो इच्छा थी, जो मनोकामना से आपने पूजा की है, वो इच्छा, वो कामना आपकी पूर्ण होने वाली है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे ये संकेत मिले तो समझ ले Navratri पूजन से माँ दुर्गा आपसे प्रसन्न हो गई। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर ले तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। Navratri के समय किसी भी कामना, मनोकामना के लिए अगर आप पूजा करते हैं तो इसका फल आपको बहुत जल्द प्राप्त हो जाता है। लेकिन आपकी पूजा कितनी सफल हुई, कितनी नहीं हुई, इस बात की जानकारी आपको कैसे मिलेगी? हम आपको बता दें कि Navratri के दौरान देवी चैतन्य होती है। वह इन दिनों की गई सच्ची भक्ति से माता तुरंत परिणाम दिखा देती है। यदि आपकी भक्ति से माता प्रसन्न होती है तो माता आपको कुछ संकेत देती है और उस संकेत से आप समझ सकते हैं कि आपकी इच्छा पूर्ति होने वाली है। अगर आपको ये संकेत मिले तो समझिए कि निश्चित रूप से आपकी इच्छा पूर्ण होने वाली है, आपके जीवन में बहुत जल्द ही खुशियां लौटने वाली है। हम एक एक करके बताते हैं कि क्या ऐसे संकेत हैं, इस संकेत को आप किस तरह से समझेंगे ताकि आपको समझ में आ जाए कि आपकी इच्छा बहुत ही जल्द पूर्ण होने वाली है। तो सबसे पहले हम जानते हैं पहले संकेत के बारे में। Navratri के 9 दिनों में कभी भी अगर आपको सपने में उल्लू दिखाई दे दे तो यह माँ लक्ष्मी का ये संकेत है कि माँ लक्ष्मी आपके घर में आगमन करने वाली है, माँ लक्ष्मी आपके घर में विराज करने वाली है। अगर आपने धन संपदा पाने की मनोकामना के साथ Navratri का व्रत किया है तो यह आपकी सफल पूजा का संकेत है। अगर आपको सपने में उल्लू दिखाई देता है या आपको सचमुच का Navratri के दौरान कभी भी उल्लू दिखाई दे दे तो समझिए आपकी पूजा सफल हो गई है, आपकी कामना पूर्ण होने वाली है। दूसरी संकेत, Navratri के दौरान यदि आपको सोलह श्रृंगार में कोई महिला दिख जाए तो समझे कि माता रानी की आप पर कृपा हो गई है। आने वाले दिनों में आपकी आर्थिक, सामाजिक या अन्य तरह की हर परेशानी आपके जीवन से दूर हो जाएगी। आपके घर में जल्द ही माता लक्ष्मी प्रवेश करेंगी और आपके घर की सभी दुखद चीजें दूर होगी, साथ ही आपके जीवन में खुशहाली निश्चित रूप से आएगी। तीसरी संकेत है, Navratri के दिनों में अगर आपको नारियल, हंस या कमल का फूल सुबह सुबह दिखाई दे दे तो समझ जाए कि मां अम्बे की कृपा आप पर बरसने वाली है, क्योंकि देवी मां की पूजा में नारियल और कमल के फूल का विशेष महत्व होता है। हंस भी मां सरस्वती का वाहन माना जाता है। अगर आपको ये चीजें दिख जाए तो समझिए कि आपके जीवन में निश्चित रूप से बहुत ही जल्द शुभ समाचार आने वाला है। चौथी संकेत, घर से निकलते समय अगर आपको कोई गाय दिख जाए तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। Navratri के दौरान या Navratri के बाद भी अगर आपको ये गाय दिख जाए तो समझिए कि आपके जीवन में बहुत जल्द ही अच्छा समय आने वाला है। अगर Navratri के दिनों में आपको घर या मंदिर से निकलते समय गाय दिखाई दे दे और खास करके अगर सफ़ेद गाय दिखाई दे तो समझ जाए कि आपकी हर मनोकामना जल्द ही पूर्ण होने वाली है। पांचवी संकेत है, सुबह सुबह घर से निकलते ही अगर आपको गन्ना दिख जाए तो समझे कि आपकी पूजा स्वीकृत हो गई है, माता रानी का आप पर कृपा बन गया है। ऐसे में अपना हर काम निर्भय होकर करे, ईमानदारी से करे, आपको सफलता निश्चित रूप से मिलेगी। छठी संकेत है, Navratri के दौरान अगर आप किसी यात्रा पर जाते हैं और अगर आपके दाईं ओर सांप या कोई बंदर दिख जाए तो समझिए आपके लिए बहुत ही शुभ संकेत है। सपने में भी अगर आपको सफेद सांप दिख जाए, कोई सुनहरा सांप दिख जाए तो देवी की कृपा आपके ऊपर बन गई है, ये बहुत ही अच्छा और शुभ संकेत माना जाता है। सातवीं संकेत है, अगर Navratri के दिनों में आपने सुबह उठते ही नारियल के दर्शन कर लिए तो आप पर माँ देवी की कृपा बन चुकी है, आप बहुत ही भागवान हैं। अगर इस तरह के संकेत आपको दिखाई देते हैं तो समझ लीजिए कि माता रानी आपके ऊपर प्रसन्न है और जल्द ही वह आपकी सभी इच्छाओं को पूर्ण करने वाली है। कमल के फूल का दिखना मैंने आपको पहले भी बताई है। अगर सुबह उठ करके अगर आपकी पहली नज़र किसी कमल की फूल पर पड़ जाए तो यह बहुत ही शुभ संकेत है। Navratri के समय में ऐसा होने पर माता रानी यह संकेत करती है कि जल्द ही आपके घर से दरिद्रता दूर होगी, सुख समृद्धि आएगी। ऐसे संकेत दिखने पर माता का धन्यवाद करना आप ना भूलें।
कभी-कभी आप अगर पूजा करते हैं, पूजा के समय क्या होता है कि माता के गले में जो फूल होती है या, या माता के हाथों में जो फूल होती है वो गिर पड़ता है, वो आपके सामने वो गिर जाता है। तो आप Navratri के दिनों में माता की मूर्ति के सामने खड़े होकर आप जो मनोकामना मांग रहे होते हैं, उसी समय माता रानी के गले में पड़ी हुई फूल की माला में से एक फूल गिर जाता है, या माता के हाथ में या माता की किसी ऐसे जगह पर फूल है जो आपकी मनोकामना कहते समय, मनोकामना मांगते समय अगर वो फूल गिर जाए तो समझ जाइए कि माता रानी आपकी मनोकामना पूर्ण करने वाली है। इस तरह का संकेत माता रानी उन्हीं लोगों को देती है जो उनके लिए बहुत खास है। सभी को माता रानी यह संकेत नहीं देती है। ये बहुत ही अच्छा संकेत है। जब भी आप पूजा करते हैं, मनोकामना के लिए करते हैं, अगर फूल गिर जाए तो समझिए आपकी इच्छा निश्चित रूप से पूर्ण होगी। ये बहुत ही ज़्यादा और अच्छा संकेत माना जाता है। Navratri के दिनों में अगर आपके सपने में आपको माँ लक्ष्मी का दर्शन हो रहा हो तो समझ लीजिए कि आपको धन का लाभ होने वाला है। ये संकेत Navratri से शुरू होकर के दिवाली से पहले तक भी आपको दिखे तो समझ लीजिए कि आपको धन की प्राप्ति निश्चित रूप से होगी। एक चीज और जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, अगर आपको सपने में कोई छोटी कन्या एक सिक्का दे तो समझिए ये बहुत ही अच्छा शुभ संकेत है, क्योंकि कन्या को साक्षात दुर्गा जी का रूप माना जाता है। सपने मिलने वाले इस संकेत से पता चलता है कि देवी मां आप पर विशेष कृपा की हुई है, आपके जीवन में धन की प्राप्ति निश्चित रूप से होगी। अगर सपने की बात आप छोड़ दीजिए, अगर निश्चित रूप से सच्चाई में सचमुच कोई कन्या, कोई छोटी बालिका अगर आपके हाथ में एक रुपया का सिक्का दे दे अचानक से, तो समझिए आप माला माल होने वाले हैं, जीवन में किसी चीज की कमी नहीं होगी। Navratri के पावन मौके पर, Navratri के दौरान सपने में अगर आपको शंख दिखाई दे दे तो व्यक्ति को जीवन में तरक्की मिलती है। और सुबह उठते ही Navratri के दौरान अगर आपके कान में शंख की आवाज़ भी आपको सुनाई पड़ जाए तो ये भी बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है। इससे ये संकेत मिलता है कि आपका नाम पूरे विश्व में गूंजेगा, आप बहुत शक्तिशाली आदमी बन सकते हैं, जीवन में तरक्की आपके कदम चूमेगी। तो ये संकेत बताते हैं कि आपके ऊपर माँ देवी प्रसन्न है। Navratri के दौरान आपको ये संकेत दिखे या Navratri के बाद भी दिवाली तक ये संकेत दिखते रहे तो आप समझिए कि माँ देवी आपके ऊपर प्रसन्न है और आपकी हर इच्छा पूर्ण होने वाली है। अब जो एक महत्वपूर्ण बात है जो आपके भविष्य के बारे में बताता है, Navratri की शुरुआत के पहले दिन लोग अपने घर में कलश स्थापना करते हैं और उस कलश के नीचे जौ बोए जाते हैं। ज्योतिष के अनुसार जौ हमें हमारे भविष्य के बारे में बताते हैं और जानिए कैसे ये बताते हैं कि आपका आने वाला समय कैसा होगा। ज्योतिष के अनुसार Navratri के दौरान बोए गए जौ का भविष्य से गहरा संबंध होता है।
अगर जौ तीन दिन में उगने लग जाती है और छः दिनों में अच्छी और हरी भरी हो जाती है तो ये शुभ संकेत है। इसका मतलब है कि आपको धन लाभ होगा। घर परिवार में जिन लोगों का विवाह होने वाला है उनके विवाह में आने वाली सभी दिक्कतें दूर होने लगेगी। इसके अलावा ऐसे जौ से इस बात का भी संकेत मिलता है कि घर परिवार के लोगों का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। अगर जौ घनी और हरी उगती है, इसका मतलब है पूरा साल आपका अच्छा बीतेगा। इसके साथ साथ अगर उगे हुए जौ की जड़ों की शुरुआत में सफ़ेदी दिखाई देती है, यानी ये हल्के हरे कलर में बढ़ते दिखाई देते हैं, तो इसका मतलब है कि आने वाला नया साल आपके लिए शुरुआत में कष्टकारी रहेगा, लेकिन धीरे धीरे परेशानियां कम होती चली जाएगी। वहीं अगर सातवें और आठवें दिन जौ उगकर नीचे की ओर झुकने लगती है तो इसका मतलब है कि साल की शुरुआत तो अच्छी रहेगी, लेकिन साल के अंतिम समय में आपको कष्टों का सामना करना पड़ सकता है। इसके साथ साथ अगर जौ काले रंग टेढ़े मेढ़े उगते हैं तो ये अच्छा संकेत नहीं है। यदि जौ उग नहीं पाई है तो इसका मतलब है कि आपको आने वाले साल में धन हानि होने की आशंका होगी। ऐसे में आपको माँ दुर्गा की आराधना निश्चित रूप से करना चाहिए। साल भर देवी दुर्गा की पूजा पाठ करें, इससे आपको लाभ अवश्य मिलता है। तो आज मैंने आपको बताई कि Navratri के दौरान क्या संकेत आपको ये बताते हैं कि आपका आने वाला दिन अच्छा होगा और क्या संकेत ये बताता है कि आने वाले समय में आपको कष्ट भी हो सकता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर फॉलो करें, अपने दोस्तों सगे संबंधियों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इन चीज़ को समझ सकते समझ सकते हैं और समझ करके अपने आप को बहुत ही खुशहाल बना सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।